Hello friends, welcome to my YouTube channel Marker Point. आज की इस वीडियो में हम टू डिजिट नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे सिर्फ और सिर्फ पाँच सेकंड में। देखो, इसमें हम दो टाइप के केस पढ़ने वाले हैं। एक चीज क्या कॉमन रहेगी, यूनिट प्लेसेस का सम जो है दोनों नंबर्स का वो हमेशा टेन रहेगा। Three plus seven is ten, four plus six is ten, seven plus three is ten. तो ये तो जो बेसिक है कि दो लास्ट unit digits का सम जो है वो टेन होना चाहिए। तो देखते हैं केस वन में क्या हो रहा है, टेंस प्लेस की जो डिजिट्स हैं वो सेम है। जैसे यहाँ पर फोर हैं, यहाँ पर एट हैं, यहाँ पर टू है, सेम है। लेकिन इन केसेस में unit डिजिट का सम तो टेन आ रहा है, लेकिन टेंस प्लेस की डिजिट सेम नहीं है। तो दोनों केसेस को बारी बारी से देखते हैं। चलो यहाँ से शुरू करते हैं। कैसे करना है इसका प्रोडक्ट। सबसे पहले तो ये चेक करना है कि दोनों डिजिट का सम टेन आ रहा है कि नहीं। अगर आ रहा है तो आपने क्या करना है, दोनों unit digits की सम जो डिजिट्स हैं इनका क्या कर लेना है, प्रोडक्ट। तो थ्री इंटू सेवन कितना होता है, ट्वेंटी वन। इसको हम नोट कर लेंगे। अब मुझे बताओ फोर से अगली डिजिट क्या आती है, फाइव। फोर से अगली डिजिट क्या होती है, फाइव। तो फोर इंटू फाइव कितना हो गया, ट्वेंटी। बस आगे ट्वेंटी लिख दो। ये जो नंबर बनकर आएगा टू जीरो टू वन, इन दोनों का प्रोडक्ट लिखा हुआ है। आप इसको कैलकुलेटर में भी चेक कर सकते हैं। चलो अगला प्रोडक्ट देखते हैं, eighty four into eighty six. तो अभी मैंने आपको वर्किंग रूल सिखाया है, दोनों unit डिजिट का प्रोडक्ट कर लेंगे। Four into six is twenty four, twenty four लिख लेते हैं। एट के बाद अगला नंबर क्या आता है, नाइन। एट इंटू नाइन कितना होता है, सेवेंटी टू। आप कैलकुलेटर में चेक कर लीजिए, यही इसका आंसर होगा। अगले वाला भी फटाफट कर देते हैं। सेवन इंटू थ्री कितना होगा, सेवन इंटू थ्री होता है ट्वेंटी वन। टू से अगला नंबर कौन सा होता है, थ्री। टू इंटू थ्री कितना होता है, सिक्स। तो सिक्स ट्वेंटी वन हमारा आंसर आ गया। बहुत ही इजी थे। इसमें थोड़ा सा आपको सोचना पड़ेगा, थोड़ा सा वर्किंग रूल आपको याद रखना पड़ेगा। एक बार याद हो जाएगा फिर ये क्वेश्चंस करने बहुत ईजी हो जाएंगे आपके लिए। अब देखते हैं यहां पर क्या करना है। अगर टेंस प्लेस पे डिजिट सेम है तो सबसे पहले आपको क्या लिखना है कि ऐसे नंबर्स की फॉर्म में लिख लो जिसमें जीरो आ रहा हो। जैसे 54 को आप 50 प्लस फोर लिख सकते हो, बिल्कुल लिख सकते हैं। और हमें छोटे नंबर को कंसिडर करना है, जैसे हो गया ना 50 प्लस फोर, और इसको आप क्या लिख सकते हो 50 की टर्म्स में, ये हो जाएगा 50 प्लस में 26। ये बात सही है कि नहीं, 50 प्लस में 26 है ना। अब ध्यान देंगे हम क्या करना होता है, इन दोनों का प्रोडक्ट लिखो। 26 इंटू फोर कितना होता है, ये होता है 104। 104 होता है। हम क्या लिखेंगे, आखिरी दो डिजिट लिखेंगे और 1 क्या हो जाएगा, कैरी हो जाएगा। 104 आया था तो 1 क्या हो जाएगा, कैरी हो जाएगा। अब यहां पर सबसे बड़ा नंबर क्या है, 76 में 7 है, मुझे बताओ सेवन के बाद क्या आता है? एक ऐड कर दूं इसमें तो कितना हो जाएगा ये? एट हो जाएगा। इसमें एक ऐड कर दूं तो कितना हो जाएगा? एट हो जाएगा। हमें इस एट को इस फाइव के साथ क्या कर देना है? मल्टीप्लाई। हमें इस एट को इस फाइव के साथ क्या कर देना है? मल्टीप्लाई, और यहां पर लिख देना है। वन कैरी हो गया था तो ये कितना बन जाएगा? फोर वन जीरो फोर। ये देखने में मुश्किल लग रहा है लेकिन इसको बहुत आसानी से अब हम करने वाले हैं। यहां पर देखो छोटा नंबर क्या है? ट्वेंटी, तो इसको हम लिखेंगे ट्वेंटी प्लस एट, इसको भी ट्वेंटी की टर्म्स में लिख देंगे तो कितना आ जाएगा ये? ट्वेंटी प्लस में थर्टी टू, ट्वेंटी प्लस में थर्टी टू। अब हमें क्या करना है, देखो इन दोनों का प्रोडक्ट कितना आएगा, एट थ्री दा two forty, two forty into sixteen कितना हो जाएगा? टू फिफ्टी सिक्स। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर फिफ्टी सिक्स लिख देंगे और कैरी कितना आ जाएगा? टू आ जाएगा। ये बात समझ आ गई। उसके बाद देखो बड़ा नंबर क्या है? फाइव, फाइव से अगला इंटीजर क्या हो जाएगा? सिक्स। तो हमें सिक्स को किससे मल्टीप्लाई करना होता है? टेंस प्लेस वाले के साथ। तो six into two is twelve, तो हम यहाँ पर ट्वेल्व लिख देंगे, ऐड कर देंगे तो कितना आ गया? वन फोर फाइव सिक्स। आप कैलकुलेटर में भी चेक कर सकते हैं इसका प्रोडक्ट वन फोर फाइव सिक्स है। मैं एक बार दोबारा आपको बता देता हूं क्या करना होता है। हमें क्या करना है, छोटे नंबर को ऐसे लिखना है कि जीरो वाला नंबर आ जाए, जैसे ट्वेंटी एट को ट्वेंटी प्लस एट लिख दिया, अब फिफ्टी टू को भी ट्वेंटी प्लस में लिखना है तो ये हो जाएगा ट्वेंटी प्लस थर्टी टू। समझ आ गई यहाँ तक बात। अब ध्यान देंगे दोनों आखिरी के जो नंबर है इनका प्रोडक्ट कर देंगे, कितना आया? ये आया था हमारे पास थर्टी टू इंटू एट होता है टू फिफ्टी सिक्स, तो लास्ट टू डिजिट लिख दी, टू कैरी कर दिया। उसके बाद बड़े नंबर में एक ऐड करेंगे छः, और छः को किससे मल्टीप्लाई कर देंगे? दो के साथ, कितना आ गया? बारह। मैं एक एग्जांपल और लेके दिखा देता हूं अगर आपको सही लग रहा है तो। जैसे हमारे पास आ गया forty four into fifty six, forty four into fifty six. अब ध्यान देंगे हम कैसे करेंगे। छोटा नंबर फोर्टी है तो फोर्टी प्लस फोर और फिफ्टी सिक्स को भी लिख देंगे फोर्टी प्लस सिक्सटीन। ये बात आपको समझ आ गई है कि नहीं? अब ध्यान दो आप, इन दोनों का क्या करेंगे हम? प्रोडक्ट। प्रोडक्ट करने के बाद ये कितना आया? Sixteen into four is sixty four. अब ध्यान दो जो बड़ा नंबर होता है उसमें एक ऐड करेंगे, कितना आ गया? छः। तो छः को किससे मल्टीप्लाई करना है? फोर के साथ। तो six into four is twenty four, तो टू फोर सिक्स फोर इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो बाद में क्या करना होता है, जो बड़ा नंबर होता है फिफ्टी सिक्स में फाइव है, इसमें वन ऐड करेंगे सिक्स, छोटे वाले नंबर के टेंस प्लेस वाले नंबर से उसको हम क्या कर देंगे? मल्टीप्लाई। मैं होप करता हूं आपको ये वीडियो समझ आ गई होगी, पसंद आई होगी। Please like this video, share with your friends and don't forget to subscribe my YouTube channel. Thank you, bye bye.